दोस्तों, पूरे वर्ल्ड का सबसे youngest astrologer है जिसका नाम है Abhigya Anand. शायद आप लोग जानते होंगे, इस वक्त मीडिया का बहुत बड़ा सेंसेशन है वो और बहुत ज़्यादा फेमस है वो लड़का। कर्नाटक का रहने वाला ये बच्चा चौदह साल का है और इसने दावा किया था 2019 में अगस्त में कि Coronavirus का जो प्रकोप है वो 2020 में आ, हमारे देश पर पूरे वर्ल्ड में होगा और आ, इंसान और वायरस के बीच का ये महायुद्ध होगा। तो मैंने अपना लैपटॉप खोला हुआ है और मैं Abhigya Anand के बारे में ही पढ़ रही हूँ। इसमें उन्होंने कहा है, जो नया उन्होंने अपडेट दिया है कि Coronavirus कब ख़त्म होगा, सब लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। टू थाउजेंड नाइनटीन में जब उन्होंने ये बताया था कि Coronavirus आने वाला है तो लोगों ने उनकी बातों को हंस के उड़ा दिया था, उनकी बातों को सीरियस नहीं लिया था क्योंकि वो बच्चा है। और अभी जो जब ये सब संक्रमित हुआ और लोग परेशान त्राहिमाम हो गया चारों तरफ, तो लोगों ने उनको पूजना शुरू किया और उनकी बातों को पूरी पूरी तरह से महत्व दिया गया है अब। तो उनका जो लेटेस्ट अपडेट है आप लोगों के लिए बहुत बुरी खबर है। एक्चुअली ये अच्छी खबर नहीं है, ये बहुत बुरी खबर है। वो कहते हैं कि टू थाउजेंड मई ट्वेंटी नाइन्थ मई, उनतीस मई को जो है Coronavirus का अंत शुरू हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा, लेकिन उसके बाद जो है वो फिर से बाउंस बैक होगा और फिर से हालत जो है वो ख़राब हो जाएगा। डॉक्टरों को ऐसा लगेगा कि उन्होंने विजय पा ली है इस वायरस के ऊपर, लेकिन वो ऐसा नहीं होगा और ये संक्रमण जो है वो जून में भी चलता रहेगा। उनके हिसाब से जुलाई के अंत तक इस संक्रमण का थोड़ा बहुत कमी महसूस होगी और वो थोड़ा सुधार पकड़ेगा, लेकिन उनके हिसाब से कहना है कि हमारी पृथ्वी पर सुपर बग्स जो हैं वो हिट करने वाले हैं बहुत बुरी तरह से। आ, उनका ये भी कहना है कि आ, इंसान जो है वो वायरस से लड़ने के लिए, चाहे Coronavirus से लड़ने के लिए वैक्सीन बना ले, लेकिन उस आ, उस वायरस आ, के अलावा और भी बहुत सारे सुपर बग्स जो हैं वो हमारे ऊपर करते ही रहेंगे संक्रमण। और इसके इससे उभरने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है कि हम लोग को अपनी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा। हमें ऑर्गेनिक खाना और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को अपने लाइफ में लाना पड़ेगा। अब मतलब जो दुनिया है वो हो गई है राउंड, आपको अब दोबारा से पुराने मतलब यू टर्न मार के, जैसे हमने आयुर्वेदा के टाइम पे सौ साल पहले जैसा जीवन था वैसा ही जीवन शैली अब हमें अपनानी पड़ेगी, नहीं तो हमें बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। दोस्तों, Abhigya Anand ने खुलासा किया है कि कितनी भी बड़ी मेडिकल टीम हो वो इस पेंडेमिक से उभरने में सक्षम नहीं हो पाएगी, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और आप लोगों को, इंसानों को खुद ही अपनी इम्यूनिटी का ध्यान रखना पड़ेगा। उन्होंने बताया भी है कि आपको anti viral ingredients like turmeric को अपने खाने में बहुत ज़्यादा आपको ऐड करना है। भाई Abhigya Anand जी ने जो ये भविष्यवाणी की है, ये तो एकदम दिल दहला देने वाली है। जो उन्होंने एक और नए बहुत बड़े पेंडेमिक का उन्होंने खुलासा किया है कि लोगों ने पूछा कि कोई और बड़ा पेंडेमिक क्या इस धरती पर आएगा, तो Abhigya Anand जी ने बोला कि यस, फिर से आएगा, और जो कि होगा दिसंबर 2020। आप ये दिन मार्क कर लीजिए, अगर ये बात सच होगी तो Abhigya Anand जी रियली पुरस्कार के हकदार हैं। उन्होंने भविष्यवाणी की है 20 दिसंबर 2020 को फिर से पेंडेमिक आएगा, जो कि अभी Coronavirus से भी ज़्यादा ख़तरनाक होगा। और उनके मुताबिक जो ये पेंडेमिक है ये 31 मार्च 2021 तक चलेगा, जो कि कोविड 19 से बहुत बहुत ज़्यादा गुना खतरनाक होगा। Abhigya Anand के मुताबिक हम लोगों का जो पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी है वो बहुत ज़्यादा क्राइसिस में आने वाली है। जुलाई तक बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब हालत हालत होने वाली है। तो आप सब लोगों से निवेदन है कि घर में रोज़ सवेरे श्री राम जी की पूजा किया करिए, क्योंकि उन्होंने ये बताया है कि आप अगर मंत्र का जाप करेंगे तो इससे आपको निजात पाने में मदद होगी। अब सिर्फ भगवान का ही सहारा है, क्योंकि जो उन्होंने लास्ट ईयर प्रिडिक्शन किया था वो सच हो गया है, और जो वो नेक्स्ट ईयर की प्रिडिक्शन कर रहे हैं वो भी सच ना हो जाए, ये सोच सोच के दिल जो है वो दहल जाता है। तो अब हम लोगों को अपना खुद का ख्याल खुद ही रखना है। इम्यून बूस्टर ड्रिंक्स जो भी हम लोग बता रहे हैं, आयुष मंत्रालय वाले बता रहे हैं, आपकी दादी परदादियों ने बताया है, उन सबको अपने जीवन में लेकर आइए। और जब भी लॉकडाउन खुल जाएगा उसके बावजूद, खुलने के बाद भी प्लीज़ अपनी पूरी फैमिली का ख्याल रखिए। बाहर का खाना बिल्कुल मत खाइए, जितना हेल्दी खाना हो सकता है उतना ही खाइए, क्योंकि ये बार बार बताया जा रहा है। इम्यून सिस्टम ही एक ऐसा ज़रिया है जो आपको इस महामारी से बचा सकती है, नहीं तो बहुत बड़ी जान और मान की हानि होने की संभावना है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं Abhigya Anand का के वीडियो का लिंक दे दूंगी, आप लोग उनके वीडियो पे जा कर के उनके बारे में पूरी छानबीन कर सकते हैं और अपने आप को पूरी तरह से सेटिस्फाई कर सकते हैं कि रियली में क्या होने वाला है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आप लोग अपने आप को पूरी तरह से तैयार करेंगे नए खतरे के लिए। उम्मीद करते हैं कि एक दिन हम सब इस मुसीबत से बाहर आ जाएंगे और दुनिया फिर वैसी की वैसी हो जाएगी जैसी पहले थी। इसी उम्मीद पे इस वीडियो को मैं ख़त्म करती हूँ। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, इसको शेयर कीजिए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है।